नमस्कार दोस्तों मैं हूं Anjana Chauhan. आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है। घर पे बताने जा रही हूं ब्लीच किस तरीके से बनाएं। ब्लीच उपटन, ब्लीच उपटन अपने चेहरे के लिए, हाथों के लिए, गर्दन के लिए किस तरह से बनाए, पूरी मैल काट के निकाल के बाहर कर देगी दोस्तों, यकीन मान लीजिए। ठीक है, एक आलू लेना है, धो लीजिए, छील लीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा ब्लीच होता है, ये आपके कलर को फेयर करता है, दाग धब्बों को हटाता है, पिगमेंटेशन को हटाता है। जो पिंपल के दाग हो चुके हैं, दानों के दाग हो चुके हैं, जा ही नहीं रहे, जिद्दी से जिद्दी दाग अगर कोई चीज़ हटाता है तो वो ही आलू ही है, क्योंकि इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। फेयरनेस के लिए बेस्ट से बेस्ट क्रीम जो बनाई जाती हैं उसमें आलू का स्टार्च डाला जाता है, ये आप जान लीजिए। ठीक है, तो बहुत ही अच्छी चीज़ बताने जा रही हूँ, नेचुरल है। आप इसके आगे दस हज़ार का जो फेशियल कराने जाते हो नहीं जाओगे, मेरे कहने से एक बार इस तरीके से बना करके जरूर देखिएगा। उसे आप लगाते जरूर होंगे। हर एक जो लेडी होती हैं वो अपने कलर को थोड़ा एक टोन फेयर करने के लिए आलू टमाटर तो शायद ही कोई लेडीज ना हो जो नहीं लगाती है, कोई नई चीज नहीं है, लेकिन कुछ इसमें नया मैं ऐड करी हूँ वही। ठीक है, अब लीजिए टमाटर। टमाटर में जो लोग आजकल के जो फैशन चल रहा ना कि चीनी डाल करके टमाटर में कॉफी डाल कर रगड़ो, ऐसी गलती अपने लाइफ में कभी मत करिएगा। जितना आपके चेहरे में रगड़ आएगी चीनी से, जितना अगर आपके चेहरे में रगड़ आई, झाइयां आपको होंगी होंगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। ठीक है, तो ये सब वायरल वीडियो की तरफ मत भागिए, कोई ऐसा काम मत करिए कि आपके चेहरे पे रगड़ आए। इस स्किन क्या है, बेबी स्किन है, एकदम स्मूथ है, एकदम बेबी जैसी स्किन होती है। रगड़ रगड़ के आप लोग एकदम बर्बाद कर डालते हो खाली लोगों के वीडियो देख देख करके कि खूब रगड़ो, नहीं। ठीक है, हर चीज बहुत धीमे हाथों हाथों से किया जाता है। हाथ हाथ से नहीं करना चाहते स्पून से करिए, चम्मच लीजिए धीमे, लेकिन अपने चेहरे को चोटिल बिल्कुल भी मत बनाइए। मैजिक कर देने वाला चीज जा रही है नींबू। नींबू नहीं, नींबू सारा निचोड़ लिया गया है। ये है नींबू की स्किन, इसके ऊपर वाली स्किन पे हंड्रेड परसेंट विटामिन सी पाया जाता है। ठीक है, इसको हल्का सा दबाएंगे तो एक तेल निकलेगा, वही जो तेल है उसको निकाल निकाल के जो महंगे से महंगे विटामिन सी सीरम मार्केट में आते हैं ना, इसी से बनते हैं। इसका ऊपर का तेल है ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसकी महक भी बहुत अच्छी आती है। कभी कभी आप हरा वाला जो कच्चा वाला नींबू होता ना, उसको लीजिए और दबाइए, अपने चेहरे पे लगाइए और बिल्कुल आपके चेहरे पे आप लगेगा कि आपने कोई तेल लगा लिया हो। इतना सीरम, विटामिन सी सीरम उसके अंदर मतलब पाया जाता है। एक विटामिन सी सीरम नहीं, सी पाया जाता है। और विटामिन सी क्या करता है, आपके चेहरे को, कलर को, झाइयों को हटा के एकदम कलर फेयर करता है। अब टमाटर हो गया, आलू हो गया, नींबू की ऊपर वाली स्किन हो गई। अब इसको क्या करना, थोड़ा सा पानी वानी डाल करके इसको थोड़ा सा स्मूथ पीसा जाएगा। ठीक है, बगैर पीसे तो बिल्कुल भी नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। पीस करके हर चीज लगाया करें। अब इसको पीस लीजिएगा, उसके बाद दोस्तों देखिएगा कि क्या क्या चीज इसमें मैं डाल के मैजिक कर देने वाला ये मैं बनाने जा रही हूँ आज आप सबके लिए। कोई कटोरी ले लीजिए, ये तो लकड़ी की कटोरी है, ठीक है। इसी में मैं एक नेट का मेरे पास कपड़ा है, इसी से मैं काली डाई भी छान लेती हूँ। जैसे आंवला का कुछ बनाया ना तो बहुत ही अच्छा इससे छन जा, छन जाता है। छन्नी से इतना बहुत टाइम लगता है। देखिए ये पानी जो है ये पानी नहीं है, ये विटामिन सी सीरम है आपके लिए। अभी देखिएगा इसमें एक चीज ऐसी जाएगी कि आ, ये बहना नहीं चाहिए भाई, बहुत कीमती है भाई, बहना नहीं चाहिए ये। ये देखिए, अगर आप टोनर के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हो ना कि तो किसी शीशी में भर लीजिए, अपने चेहरे पे स्प्रे भी कर सकते हो, सूख जाए फिर से स्प्रे कर लीजिए, ऐसा भी आप कर सकते हो। लेकिन आज मैं इसमें डालने जा रही हूँ गेहूं का आटा, ठीक है। गेहूं का आटा ये पुराने जमाने का है, बेसन गेहूं का आटा, ये सब बच्चों को, छोटे-छोटे जो बच्चे होते थे रोया निकालने के लिए, जो छोटे-छोटे हेयर होते थे उसको हटाने के लिए, कलर को फेयर करने के लिए, डेड स्किन निकालने के लिए गेहूं के आटे का ही इस्तेमाल होता था, ठीक है। अब बहुत सारी चीजें चलने लगी तो गेहूं का आटा इतना डालिए कि ये थोड़ा थिक हो जाए ताकि आपके चेहरे पे लगाते बने, बहे चुए बहे नहीं, ठीक है। और नारियल तेल तो इसमें पक्का ही पड़ेगा, नारियल तेल जरूर डालिएगा, एक चम्मच भर के नारियल तेल डाल दीजिए ताकि आप जब चेहरे में लगाएं तो आपके चेहरे में बिल्कुल किसी भी प्रकार का बिल्कुल रगड़ नहीं हो चाहिए, रगड़ नहीं होनी चाहिए। आप अपने स्किन को इस तरह से ट्रीट किया करें जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, बेबी स्किन होती है, बेबी स्किन धीमे धीमे पाउडर लगाया जाता है, धीमे धीमे तेल लगाया जाता है, तो उसी तरह आप अपने स्किन के लिए भी किया करें। ज़्यादा मतलब हार्म पहुंचाएंगे तो भैया अगर रोए टूटेंगे, इस तरह से करेंगे कुछ भी ना तो भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके चेहरे के लिए। आइस जरूर अपने चेहरे पे लगाया करें, ठीक। एक बर्फ का टुकड़ा लीजिए, किसी कपड़े में लपेटें और अपने चेहरे पे लगाया करें। इससे जो ओपन पोर्स खुल जाते हैं ना, ओपन पोर्स बहुत बुरे लगते हैं जब ओपन पोर्स खुल जाते हैं। देखिए चम्मच से बिल्कुल ऐसे ऐसे धीमे धीमे, मैं ज़्यादा मसाज करके नहीं दिखा पा रही हूँ, आप कर लीजिएगा, लेकिन हाथ बहुत ही धीमा होना चाहिए। कभी भी टमाटर पे कॉफ़ी और या खड़ी चीनी, जैसे खड़ी चीनी है ना दरदरी, कभी भी मत लगाइएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फेसबुक पे मेरे चैनल को फॉलो करके रखिएगा दोस्तों। बेस्ट वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ। क्या मैं मेहनत नहीं करती हूँ जो आप लोग मुझे फॉलो नहीं करते हो?